C.I.E.T. N.C.E.R.T. presents Dictionary of Economics for Schools Trilingual Arthshastra का शब्द कोश विद्यालेउं के लिए त्री भाशी माशियात की लुगत स्कूलों के लिए सहलसानी Index R Random Numbers Page 121 Random Sample Page 121 Rao VKRV 1908-1991 Page 121 Rate of Interest Page 121 Raw Material Page 122 Real GDP Page 122 Real Income Page 122 Recession Page 122 Rectangular Hyperbola Page 123 Redistribution of Assets Page 123 Redistribution of Income Page 123 Regional Equality Page 123 Regional Trading Block Page 124 Regional Variation Page 124 Regressive Tax Regressive Tax Page 124 Regular Salaried Employee Page 124 Regulated Economy Page 125 Page 125 Relative Price Page 125 Remittance Page 125 Renewable Resources Page 125 Page 125 Page 125 Repo Rate Page 126 Representative Sample Page 126 Reserve Bank of India Page 126 Resource Extraction Page 126 Page 126 Resources Page 127 Retailer Page 127 Retailer Page 127 Returns to Scale Page 126 Page 126 Revenue Expenditure Page 128 1998 to 1984 Page 130 Royalty Page 130 Rural Urban Migration Page 130 Let's begin with alphabet R Page 121 R Random Numbers A list of numbers between 0 and 1 constructed so that there is no relation between one number and the next These numbers which are used to draw random samples are published in the form of books and can also be generated by using appropriate software packages. Random number tables can be used from any page, any row or column or from any point. These are available in two-digit, three-digit and other formats. Yadrachik Sankhyaein Yadrachik Sankhyaein 0 तथा एक के बीच की संख्याओं की वो सूची है, जो इस तरह से बनाई जाती है, कि पहली संख्या तथा अगली संख्या में कोई संबंथ नहीं हूता. इनका पुस्तकों के रूप में प्रकाशन हुआ है, और उप्योक्त सौफ्ट्वेर पैकेजों का उप्योग करके भी इने उत्पन किया जा सकता है. समग्र में प्रतीक व्यक्तिक एकाई को चैन की समान प्रायक्ता की गारंटी देने के लिए इने विशिष्ट गणितिय विधियों द्वारा प्राप्त किया जाता है. यादरिचिक संख्या सारणियां किसी प्रष्ठ, किसी पंती या स्तंब या किसी बिंदू से प्रयुक्त की जा सकती है. इस सारणी से प्राप्त संख्याई यादरिचिक होती है. ये दो अंकिय, तीन अंकिय या अन्य प्रारूपों में उपलब्ध है. इत्फाकिया एड़द सिफ़र और एक के दर मियान एड़द की वो फैरिस्थ है जो इस तरह तश्कील दी जाती है कि पहला अदद और उसके आगे के अदद में कोई तालुक नही होता इन एड़द की अशाद किताबों की शकल में होती है और इन्हें मुनासिब सॉफ़वेर पैकेजों का इस्तिमाल करके भी पैदा किया जा सकता है. इत्तफाकिया एदाद की जदूलों को किसी भी सफ़े, कतार, कॉलम, नुक्ते के लिहास से इस्तिमाल किया जा सकता है. ये एदाद, दो अददी, तीन अददी और दीगर शकलों में दस्तियाब होते हैं. Random Sample A subset of the entire possible data about the variable being studied is called a sample. If a sample is to be chosen so that each value has the same chance of being selected in the sample as its frequency in the population. If choosing of any one data in the sample does not affect the chance of any other data being chosen, then the chosen sample is called a random sample. The choosing of such a sample can be done by many methods that include a lottery or using random number tables or certain systematic methods. YADRI CHIK PRATI CHAIN जिस चेर के बारे में अध्यान किया जा रहा है, उसके सारे आकणों का एक उप समुच्य. यदि प्रतिचैन का चैन इस तरह किया जाना है, कि प्रतिएक संख्या के प्रतिचैन में चुने जाने की संभावना उतनी है, जितनी समग्र में उसकी आवरिती. यदि प्रतिचैन में एक संख्या चुनने से दूसरी किसी संख्या चुने जाने की संभावना प्रभावित नहीं होती, तो चुना गया प्रतिचैन याद्रिचिक प्रतिचैन है. इस तरहें का प्रतिचैन चुनने के कई उपाई हैं, जिनमें लौटरी या याद्रिचिक संख्याओं की सारणी का उप्योग या अन्ने विवस्थित उपाई शामिल हैं. इत्फाक या नमूना, रैंडम सैंपल, जिस मतगीरा का मुतालिया किया जा रहा हो, उसके सारे एदाद और शुमार का जेली मजमुआ यानी सबसेट. अगर किसी सैंपल का इंतखाब इस तरहा किया जाता है कि सैंपल में हर अदद के मुन्तखिब किये जाने का इमकान उतना ही हो जितना के मजमुए में उसके तादद का और सैंपल में किसी एक अदद के इंतखाब से किसी दीगर अदद का इंतखाब करने के इमकान पर कोई असर ना पड़े तो मुन्तखिब सैंपल रैंडम सैंपल कहलाता है। इस तरह का सैंपल मुन्तखिब करने के कई तरीके हैं जिनमें लॉट्री या इतिफाक या एदाद की फेहरिस्त का इस्तिमाल या दीगर मुनजम तरीके शामिल है। of National Income in India as a member of the National Income Committee in 1948. He founded the Delhi School of Economics, Institute of Economic Growth Delhi and Institute of Social Change Bangaluru. RAV VKRV 1908-1991 एक भारती आर्थ शास्त्री जिनोंने 1948 में राष्ट्री समिती के सदस्य के रूप में राष्ट्री आय के अनुमान की अवधारनाउं और पधधियों की अगवाई की थी. उन्होंने दिल्ली स्कूल ओफ एकनॉमिक्स, आर्थिक विकास संस्थान दिल्ली और सामाजिक परिवर्तन संस्थान बैंगलूरू की स्थापना की थी. राव WKRV, 1908 से 1991. हिंदुस्तानी माहिरी अक्टसादियात जिन्होंने 1948 में कोमी आमदनी कमेटी के एक रुकुन की हैसियत से कौमी आमदनी की तुखमीनाकारी के तसहरात और तरीकों की बुनियाद रखी. उन्होंने Delhi School of Economics, Institute of Economic Growth Delhi और Institute of Social Change की बुनियाद डाली Rate of interest The percentage that is charged by the lender for the use of money for a definite period of time Normally, the time period is one year The rate of interest expresses the preference of people for present income over future income For example, on 8% rate of interest, it says that the lender obtains 8 by 100 which is equal to 0.08 rupees for each rupee lent for one year It also means that the borrower is willing to pay or return rupees 108 after one year for using rupees 100 today ब्याज दर एक निश्चित समय के लिए मुद्रा का उप्योग करने के लिए रिन दाता द्वारा लिया गया मुद्रा धन का प्रतिशत सामाने तह ये निश्चित समय अवधी एक वर्ष होती है ब्याज की दर लोगों की भविश्य में मिलने वाली आय पर वर्तमान आय को दी जाने वाली प्रार्थ मिक्ता को दर्शाता है उधारण के लिए आठ प्रतिशत ब्याज की दर से अभिप्राय है कि एक वर्ष के लिए दिये जाने वाले प्रतिएक रुपए पर रिन दाता को आठ भाग एक सो रुपए या आठ पैसे मिलते हैं इसका एक अर्थ ये भी है कि आज एक सो रुपए का उप्योग करने के लिए रिनी एक वर्ष के बाद एक सो आठ रुपए देने के लिए तयार है रेट आफ इंट्रेस्ट शरहसूद एक मुकररा मुद्द के लिए पैसे का इस्तमाल करने की गर्ज से कर्ज देहनिदा की तरफ से वसूल किये जाने वाले पैसे का पीसद तनासुब ये मुद्द अमूमन एक साल होती है शरहसूद आइंदा आमदनी पर मौझूदा आमदनी को दी जाने वाली तरजी को जाहिर करती है मसलन आठ फीसद शरहसूद का मतलब ये है के कर्ज देहनिदा को एक साल के लिए दिये गए कर्ज के हर रुपए पर आठ बटा सौ रुपए या आठ पैसे हासिल होंगे इसका एक मतलब ये भी है के आज सौ रुपए का इस्तिमाल करने के लिए कर्जदार एक साल बाद एक सो आठ रुपए देने पर रजामंद है Page 122 Raw Material Inputs that get transformed in the process of production. They can be both primary and secondary. For example, cotton is a raw material for manufacturing cloth, whereas cloth is a raw material for the textile industry. They are completely used up in the process of production, unlike machines used for production. कच्चा माल वो आगतें जिनका उत्पादन प्रक्रिया में रूपांतरण किया जाता है. ये प्राथ में तथा दुतियक दोनों हो सकते हैं. उत्पादन प्रक्रिया में उप्योग की गई मशीनों के विप्रीत. ये उत्पादन प्रक्रिया में पूरी तरहां से समाप्थ हो जाते हैं. खाम माल वो अशिया जो पैदावार के अमल में बदल जाती हैं. ये अप्तिदाई भी होती हैं और सानवी भी. मसलन, कपास कपड़े का खाम माल है जबके कपड़ा, टेक्सटाइल्स इंडस्ट्री का खाम माल है. पैदावार के लिए इस्तिमाल की जाने वाली मशीनों के बरक्स, खाम माल पैदावार के दौरान पूरी तरहा खत्म होता है. Real GDP Value of goods and services produced in an economy in a given period in physical terms. For example, if an economy produced 100 bags of rice in a year 1 and 2, but price of rice doubled in year 2, in this case, real GDP will be same in both years, whereas nominal GDP of year 2 will be twice that of GDP in year 1. Real GDP is used to show the change in GDP after eliminating the price changes. It can be calculated by deflating nominal GDP by a suitable price index. The price index used for this purpose is usually the GDP deflator. See also, GDP deflator. वास्तवेक सकल घरेलू उत्पाद एक निश्चित समयावधी में, एक अर्थ व्यवस्था में उत्पादेत वस्थूं तथा सेवाओं का भौतेक मूल्लें. उधारण के लिए, यदि एक अर्थ व्यवस्था में पहले तथा दूसरे वर्ष चावल की एक सो बोरी का उत्पादन होता है, लेकिन दूसरे वर्ष चावल की कीमत दुगनी हो गई. इस स्थिती में, दोनू वर्षों में वास्तविक जीडीपी बराबर होगा, जबकि दूसरे वर्ष का मौद्रिक जीडीपी पहले वर्ष से दुगना होगा. कीमत में परिवर्थन का प्रभाव हटाने पर, GDP में होने वाला परिवर्तन दर्शाने के लिए वास्तविक GDP का उपयोग किया जाता है इसे मौदरिक GDP को एक उपर्युक्त कीमत सूचकांक द्वारा आविस्फिती करके परिकलित किया जा सकता है इस उद्देश से उप्योग में लाया गया कीमत सूचकांक, सामान नितह सकल देशी उतपाद आविस्फिती कारक होता है देखीं, सकल घरेलू उतपाद आविस्फिती हकीकी जीडीपी किसी मैशत में एक मकररा मुद्द के दौरान पैदा की गई चीजों और खिदमात की मादी गदर मसलन, अगर किसी मैशत में पहले और दूसरे साल सौ बोरी चावल पैदा होता है लेकिन दूसरे साल चावल की कीमत दोगनी हो जाए तो ऐसी सूरत में दोनों बरसों में हकीकी जीडीपी बराबर होगी जबके दूसरे साल का राइज जीडीपी पहले साल का दुगना होगा हकीकी GDP का इस्तिमाल कीमत में तबदीली का असर हटाने पर GDP में होने वाली तबदीली को जाहिर करने के लिए किया जाता है इसी का हिसाब मुनासिब कीमत अशारिय के जरीय राइज GDP की तफरीद कारी करके किया जाता है इसी मकसद से इस्तिमाल किया जाने वाला कीमत अशारिया अमूमन GDP तफरीत का GDP डिफलेटर कहलाता है नेज देखिये रस्मी आमदनी कीमत अशारिया Real Income Purchasing power of income rather than the money value of income When prices rise, our income can buy lesser number of goods and services This means a decline in real income Real income can be calculated from money income or nominal income by dividing nominal income by price index See also nominal income price index वास्तविक आई ये आई के मौद्रिक मूल्य की अपेक्षा आई की क्रैक्षमता को व्यक्त करती है कीमतों में व्रिधी होने पर हम अपनी आई से पहले की अपेक्षा कम वस्तुएं वसेवाईं खरीद पाते हैं इसका अर्थ ये है कि हमारी वास्तविक आई घट गई है मौद्रिक आई को मूल्य सूचकांग से विभाजित करने पर वस्तविक आई प्राप्त होती है देखें मौद्रिक आई कीमत सूचकांग हकीकी आमदनी आमदनी की जरी कीमत के बजाए आमदनी की कुवते खरीद को जाहिर करती है कीमतों में इजाफा होने पर हम अपनी आमदनी से पहले के मुकाबले कम चीजे या खिदमात हासिल कर पाते हैं इसका मतलब ये है कि हमारी हकीकी आमदनी कम हो गई है हकीकी आमदनी जरी आमदनी को कीमत आशारिय से तक्सीम करके हासिल होती है नेज देखिये जरी आमधनी, कीमत अशारिया for more than a few months, it is not as severe or prolonged as a depression. A recession begins just after the economy is a beek of activity and ends as the economy reaches its straw The slowdown is normally visible in real GDP, real income, employment and industrial production and wholesale and retail sales. अवमंदन पून गिरावट होती है परन्तु ये मंदी की भाती तीवर या देर्ख कालिक नहीं होती अवमंदन अर्थ विवस्था के क्रिया कलापों के शेष पर पहुँचने के तुरंत बाद आरंभ होता है और अब कर्ष तक पहुँचने पर समाप्थ हो जाता है अवमंदन, सामानितह, वास्तविक सकल देशिय उत्पाद, वास्तविक आय, रोजगार और अद्योगिक उत्पादन तथा थोक और फुटकर बिक्री में दिखाई देता है सर्द बाजारी माशी सरगर्मी में वो मजमूई जवाल या गिरावट जिसका मुशाहिदा खास तोर पर रोजगार और पैदावार में सुस्त रफदारी से किया जा सकता है ये कारोबारी दोर का एक ऐसा मरहला है जो गरम बाजारी यानि बूम और नुक्ता जेरी यानि टरफ के दर्मियान रहता है अगरचे माशी सरगर्मी में ये एक एहम गिरावट है जो कुछ महीनों के लिए पूरी मैशत में च्छाई रहती है लेकिन महीनों की कसादबाजारी की तरहा शदीद और तबील नहीं होती सरदबाजारी मैशत की सरगर्मियों के उरूज पर पहुँचने के फौरण बाद शुरू हो जाती है और मैशत के सरदबाजारी के नुक्ता जेरें तक पहुँचने पर खत्म हो जाती है आम तौर पर हकीकी GDP, हकीकी आमदनी, रोजगार, सनाती पैदावार, ठोक और खुर्दा ब्यापारों में सुस्त रवी देखी जाती है Page 123. Rectangular Hyperbola A two-dimensional curve which is asymptotic to both the axes, where asymptotic means that it approaches but never touches the axes. The equation takes the form xy is equal to c, where c is a constant. For economics, only the part in the first quadrant is generally used. Here, the curve is negatively sloped and convex from below. In this part, the elasticity of each variable with respect to the other is unity. The demand curve is called a rectangular hyperbola when demand is unitary elastic, that is, ed is equal to 1. The diagram below shows such a demand curve. For any two points P and Q on the curve, the areas of two rectangles OY1, PX1 and OY2, QX2 are the same and are equal to c, a constant. With such a demand curve, consumers' expenditures are always the same and equal to c, irrespective of the point of consumption. आयताकार अति आति पर्वलई एक वक्र जो अक्षों के साथ अनंत स्पर्षी होता है, जहां अनंत स्पर्षी का अर्थ है, कि अक्षों की ओर अग्रिसर होता है, परन्तु उन्हें कभी स्पर्ष नहीं करता. X, Y बराबर C समिकरण से एक वक्र बनता है, जिसे आयताकार अति पर्वले कहते हैं, जहां X और Y दो चर हैं और C एक स्थिरांक है. अर्थ शास्त्र में सामानितह केवल पहले वृत्पाद वाला भागी उप्योग मिलाया जाता है, यहां वक्र रिडांत मकढाल वाला तथा मूल बिंदू की ओर से उन्नतो दर होता है. इस भाग के दोनों चरों की एक दूसरे के प्रती लोच इकाई के बराबर होती है. मांग वक्र आयताकार अति पर्वले कहलाता है, जहां मांग इकाई लोचदार होती है. अर्थात, ED बराबर एक दिया गया चित्र इसी प्रकार के मांग वक्र को प्रदर्शित करता है. वक्र पर किनी दो बिंदूं, P और Q के लिए दो आयतों, OY1, PX1 और OY2, QX2 के क्षेत्रफल समान हैं. और C एक स्थिरंग के बराबर हैं. इस प्रकार के मांग वक्र पर उपभोगता का व्यए सदैव समान और C के बराबर रहता है. चाहे उपभोग बिंदू कोई भी हो. मुस्तकील नुमा हाइपर बोला. ये एक मनहनी है जो महवरों के साथ मुतकारिब यानि एसिम्टॉटिक रहता है. यहां मुतकारिब का मतलब ये है कि ये महवरों की तरफ बढ़ता तो है लेकिन उन्हें कभी छूता नहीं है. एकस वाई बराबर सी जैसी शकल से जिसमें एकस और वाई दो मतगीरे हो और सी एक मुस्तकिला हो, हमको एक मुस्ततील नुमा हाइपर बोला हासिल होता है. तलब मनहनी को मुस्ततील नुमा हाइपर बोला कहा जाता है. जबके तलब एक वहदानी लचकदार यानि एडी बर जेल का डाइग्राम ऐसा ही एक तलब मनहनी को जाहिर करता है। सर्फ का नुकता कोई भी हो। असासों की दोबारा तक्सीम जैसे जमीनी इसलाहात के जरिये दौलतमंद किसानों से जमीन लेकर गरीबों में तक्सीम करना। सर्फ करता है। सर्फ करता है। सर्फ करता है। and enforce a ceiling of wages and income on the other side. Page 124 आय का पुनर्वित्रण धन के वित्रण में असमानताईं दूर करने, तथा अमीर और गरीब के मध्य, अंतर नेहित द्वंद को समाप्त करने की दृष्टी से, सरकार आय के उचित और न्याय संगत पुनर्वित्रण का प्रयास करती है. सरकार राजकोशिय प्रक्रियाएं अपनाती है, जैसे धन्वान वर्गों पर भारी कर लगाना, और गरीब तथा आर्थिक रूप से पिछडे वर्गों को करों में छूप देना. ये निशुल्क स्वास्थ देखभाल, शिक्षा तथा अन्य सुविधाईं देकर, गरीब वर्गों को विशेश्ट लाभ प्रदान करती है, राजकोशिय उपकरण अर्थ व्यवस्था के सभी क्षेत्रों में समव्रिद्धी और विकास के साथ मिलकर आय को पुनर वित्रण की ओर अगरसर कर सकते हैं, एक ओर न्यूंतम वेतन में व्रिद्धी करना, और दूसरी और वेतन तथा आय की उच्च तम सीमा लागू करना, आय के बल पूर्व पुनर वित्रण की एक दूसरी विधी है, आमदनी की तक्सीम नौ की कोशिश करती है, हकूमत मुख्तलिफ मालियाती अग्दामाद करती है, मसलन ज्यादा दौलतमन लोगों पर भारी टैक्स लगाती है, और गरीबों और समाज के माशी तोर पर पसमानदा लोगों को टैक्स से छूट देती है, हकूमत, मुफ्ट तिब्बी सहूलतें, तालीम और दीगर सहूलतें दे कर गरीब तबकात को खुसूसी रियायात देती है मालियाती सहूलतों के साथ साथ मैशत के तमाम सेक्टरों में नमू और तरक्य के नतीजे में आमदनी की नई तकसीम वजूद में आती है आमदनी की दूसरी नई जबरिया तकसीम ये भी है कि एक तरफ कम से कम उजुरत को बढ़ा दिया जाता है और दूसरी तरफ आमदनी और तनख्वाहों की जादा से जादा हद तै कर दी जाती है Regional Equality Equal distribution of income and employment between different geographical regions of a country To help address regional backwardness and achieve regional equality, government provides subsidies, tax allowances, infrastructure and technical assistance etc. to states Sometimes, the international organizations also provide special aid to backward regions Regional Equality is a relevant goal when national growth is not being distributed equally across the regions ख्षेत्रिय समानता देश के विभिन भोगोलिक ख्षेत्रों के मध्य, आय और रोजगार का समान वित्रण ख्षेत्रिय पिछड़ेपन के समाधान में सहायता करनी और ख्षेत्रिय समानता की प्राप्ती के लिए सरकार राज्यों को आर्थिक सहाय की कर छूट, आधारिक संरचना, तकनीकी सहायता आदी उपलब्ध कराती है कभी-कभी आंतर राश्ट्रिय संगठन पिछड़े क्षेत्रों को विशेश सहायता भी देते हैं जब राश्ट्रिय सम्विद्धी का वित्रण क्षेत्रों के बीच समान रूप से नहीं होता तो क्षेत्रिय समानता एक प्रासंगेक लक्ष है इलाकाई बराबरी मुलक के मुखतलिफ इलाकों के दर्मियान आमदनी और रोजगार की मसावी तक्सीम, इलाकाई पस्मांदगी दूर करने और इलाकाई मसावात हासिल करने में मदद के लिए हकूमत रियासतों को सबसिडीज, टैक्सों में छूट, बुनियादी सहूलतें और तक्नीकी इमदाद फराहम करती है कभी-कभी बैनलाक्वामी तन्जीमें भी पस्मांदा खितों को खुसूसी इमदाद महिया करती है जब कौमी नमू की तक्सीम मुक्तलिफ इलाकों के दर्मियान यकसा या मसावी तोर पर नहीं की जाती तो इलाकाई बराबरी एक ऐसा मकसद होता है जिसकी मानवियत से इंकार नहीं किया जा सकता Regional Trading Blocks A group of countries who agree to trade freely among themselves Prominent examples are the European Union EU, North American Free Trade Agreement, NAFTA and Association of Southeast Asian Nations, ASEAN क्षेत्रिय व्यापार गुट देशों का समू जो आपस में मुक्त व्यापार करने के लिए सहमत होता है इसके प्रमुक उधारण है यूरोपिय संग, EU, उत्तर अमरीकी मुक्त व्यापार समझोता, NAFTA और दक्षिन पूर्व एशियन राष्ट्रों का संगठन, ASEAN इलाकाई तिजारती ब्लॉक उन मुलकों का एक ग्रूप जो बाहमें तिजारत करने के लिए इत्तफाक कर लेते हैं यूरोपी यूनियन यानि EU, शुमाली अमरीकी आजाद तिजारती मुआइदा, NAFTA और जुनूब मश्रकी एशियाई मुलकों की अंजुमन, ASEAN, ऐसी तिजारती ब्लॉकों की उम्दा मिसाले हैं Regional Variation Existence of socio-economic and political imbalances across different regions in a country Socio-economic imbalances can be in terms of variation in per capita income, literacy rates, infant mortality rates, or other socio-economic factors Kshetriya Bhinnita किसी देश के विभिन क्षेत्रों में समाज आर्थिक एवं राजनेतिक असंतुलनों का विद्धिमान होना समाजिक आर्थिक असंतुलन, प्रती व्यक्ति आई, साक्शर्ता दर, शिशु मृत्यु दर अत्वा दूसरे समाजिक आर्थिक कारकों के रूप में हो सकते हैं इलाकाई तफावत किसी मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में समाजी, माशी और सियासी नाबराबरियों का मौजूद होना समाजी और माशी नाबराबरियां, फीकस आमदनी, शराखवांदगी और बच्चों की शराख अमवात की शकल में हो सकती है Regressive Tax Regress Tax means a person with lower income pays a higher proportion of his or her income as tax Pratigami Kar Pratigami Kar का अर्थ है कि अपेक्षाकरत कम आए वाला व्यक्ति अपनी आए का एक उच्च तर अनुपात कर के रूप में अदा करता है Rajati Tax Rajati Tax का मतनब ये है कि कम आमदनी वाला शक्स अपनी आमदनी का ज्यादा फीसद हिस्सा टैक्स की सूरत में अदा करे Regular Salaried Employee An employee who is paid salary on a regular basis, be it weekly, fortnightly or monthly. Regular employees usually enjoy some protection and benefits such as health care, insurance, retirement benefits etc. Such employees are a very small proportion of the people employed in India. Page 125 नियमित वैतनिक कर्मचारी एक कर्मचारी जिसे नियमित रूप से वेतन दिया जाता हो, चाहे वो सापताहिक, पाक्षिक या फिर मासिक हो. नियमित कर्मचारी आम तौर पर कुछ सुरक्षा तथा लाभ प्राप्त करते हैं, जैसे स्वास्थ देखभाल, बीमा, सेवा निवृत्ति लाभ अित्यादी. भारत में ऐसे कर्मचारियों का अनुपात, कुल कारिरत लोगों की तुलना में काफी कम है. बाकाइदा तन्खादार मुलाजिम एक मुलाजम जिसको बाकाइदा तौर पर तन्ख़ा दी जाती है चाहे ये तन्ख़ा हफ्तेवार हो, पंद्रा रोजा हो या माहवार हो तन्ख़ा में किसी मुलाजम को दी जाने वाली दीगर मुनफातें जैसे मकान भत्ता, मेडिकल भत्ता, बीमा और डिटार्मेंट वगेरा की सहूलतें शामिल है हिंदुस्तान में ऐसे मुलाजमीन का फीसद तनासूब में मुलाजमीन की मजमूई तादाद के मुकाबले बहुत कम है Regulated Economy An economy which is subject to partial or complete intervention in the economic decision making by the government bodies or its agencies The major forms of intervention include consumer protection, creation of public enterprises in order to run industries that are natural monopolies and price controls and subsidies and support prices लगान या किराया ऐसी अर्थ व्यवस्था जिसमें आर्थिक निर्णय निर्धारण में आंशिक अथ्वा पूर्ण रूप से सरकारी निकायों अथ्वा संस्थाओं का हस्तक्षेप होता है इस हस्तक्षेप के मुख्खे रूपों में उपभोगता सनरक्षन, प्राकृतिक एकाधिकार वाले उद्द्योगों को चलाने के लिए सार्वजनिक उपक्रमों का निर्मान, कीमत नियंत्रन, सहाय की तथा समर्थन कीमते शामिल है जाप्ता बंद मैशत एक ऐसी मैशत जिसमें माशी फैसला साजी में सरकारी इदारों या इदारों की एजनसियों की जुजवी या कुली मदाखलत होती है सारिफीन के मफादाद का तहफूज, पुदरती इजारादारी वाली तिजारतों को चलाने के लिए पबलिक एंटरप्राइस की तश्कील, कीमतों पर कंट्रोल और सहरा कीमतें, सरकारी मदाखलत की कुछ एहम शकले हैं RELATIVE PRICE Price of a good expressed in terms of price of another good, rather than in terms of money. For example, price of 1 kg of wheat is Rs. 20 and price of 1 kg of rice is Rs. 40. In this case, price of rice relative to wheat is 2, that is, 40 divided by 20. Sapeaksh कीमत गिसी वस्तु की कीमत को मुद्रा के अपेक्षा, किसी अन्य वस्तु के मान के रोब में व्यक्त करना. उधार сторону के लिए यदि एक kg गेहूं का मूल्ले 20 रुपे तथा एक किलो चावल का मूल्ले 40 रुपे है, तो गेहों के प्रती चावल की सापेक्ष कीमत 40 भाग 20 है इजाफी कीमत किसी शे की कीमत को जरी हवाले से बियान ना करके किसी दूसरी शे की कदर की शकल में बियान करना मसलन एक किलोग्राम गेहुं की कीमत बीस रुपए और एक किलोग्राम चावल की कीमत चालीस रुपए हो तो गेहुं के तालुक से चावल की इजाफी कीमत चालीस बटा बीस होगी Remittance A sum of money transferred to another person, often by a migrant worker to his or her family For many countries, remittances are a major source of income धन प्रेशन मुद्रा राशी जो अन्य व्यत्ति को अंतरित की जाती है अक्सर ये एक प्रवासी कामगर द्वारा अपने परिवार को भेजी जाती है अनेक देशों के लिए प्रेशित धन आयका एक मुखिस्त्रोत है तरसील इजर वो रकम जो किसी दूसरे शक्स को तरसील या मुंतकिल कर दी जाती है ये रकम अक्सर गेर मुल्क में काम करने वाले लोगों की तरफ से अपने एहले खाना को भेजी जाती है बहुत से मुल्कों के लिए तरसील इजर आमदनी का बहुत बड़ा जरिया है Renewable Resources Natural ecosystem-based resources that can be replaced or replenished by natural processes or human action Fish, forests, solar and wind energy are renewable natural resources Minerals and fossil fuels are non-renewable natural resources because they are regenerated on a geological rather than human time scale Some aspects of the environment's soil quantity, assimilative capacity, water ecological support systems, flora and fauna are called semi-renewable because they are regenerated very slowly on a human time scale Navikaraniya Sansadhan Prakritik Paritantra Aadharit Sansadhan जिनकी प्राक्रतिक प्रक्रमोद अथ्वा मानिविय क्रियाओं द्वारा प्रतिस्थापन अथ्वा पुनः पूर्ति की जा सकती है Matzya, Van, Saur Urja और Pavan Urja नavikaraniyae Prakritik Sansadhan है Khanij तथा जीवाश्म इंधन अ-Navikaraniyae Prakritik Sansadhan है क्योंकी वे मानिविय के बजाए भू वैज्ञानिक समय पैमाने पर नवीनी क्रित होते हैं परियावरण के कुछ पहलू जैसे मृदा की मात्रा, स्वांगीकारी क्षमता, जल, पारी तंत्रिय सहायता प्रणालिया, वनस्पती जात और प्राणी जात, अर्ध नवीकरणिय कहलाते हैं क्यूंकि ये मानिविय समय पैमाने पर बहुत धीमी गती से नवीनी क्रित होते हैं قाबले तजदीद वसाइल قदरती निजामे महालियाद पर मुबनी वसाइल, जिनकी तजदीद, तबदील या अहया गुदरती अमल या इन्सानी आमाल से हो सकता है मचलिया, जंगलाद, सूरज और हवा की तबानाई गाबले तजदीद गुदरती वसाइल हैं मादनियात और फॉसिल इंधन यानि फॉसिल फियूल्स गेर काबिले तजदीद गुदरती वसाइल हैं क्यूंकि ये इनसानी पैमाने वक्त के बजाए जियोलोजिकल पैमाने वक्त पर काबिले तजदीद होते हैं माहौलियात के कुछ पहलू मिट्टी की मिगदार, इंजजाबी सलाहियत, पानी, माहौलियाती सहरा निजाम यानि नबातात और हैवानाद को मुशाबा काबिले तजदीद कहा जाता है क्यूंकि उनकी तजदीद इंसानी पैमाने वक्त पर बहुत सुस्त रवी से होती है RENT Payment made for the use of factors whose supply is fixed, for example, land or building. Ricardo used this concept in relation to the original and indestructible powers of land. Modern economists extend this term for all factors of production, which are scarce in supply and earn more than their transfer earnings and call it economic rent. लगान या किराया ऐसे कारुकों जिनकी पूर्ती स्थिर है, उनके उप्योग के लिए किया गया भुक्तान, जैसे भूमी या भावन. Rekordo ने इस अवधारणा का उप्योग भूमी की मौलिक तता अविनाशी शक्तियों के संदर्भ में किया. आधुनेक अर्थ शास्त्री इस पद का उप्योग उत्पादन के सभी कारकों के लिए करते हैं, जिनकी पूर्थी अल्प होती है और जो अपनी अंतरण आई से अधिक आई कमाते हैं और इसे आर्थिक लगान कहते हैं. किराया ऐसे अवामिल के लिए की जाने वाली अदाईगी जिनकी रसद साबित यानि फिक्स्ड हो जैसे जमीन या इमारात. रिकारडो ने इस नजरी का इस्तिमाल जमीन की असली और नाकाबल बर्बादी कुवतों के हवाले से किया है. जदीद माहरीन अक्तिसादियात ने इस इस्तिला को पैदावार के उन तमाम अवामिल के लिए इस्तिमाल किया है जिनकी रसद कम होती है और जो अपनी मुतबादिल याफ़तों से ज्यादा आमदनी कमाते हैं. ये माहरी ने एक्तसादियात इसे माशी किराया कहते हैं। जब व्यापारिक बैंकों को अल्पकालिक तरलता की आवश्यक्ता होती है। तो वे अपनी प्रतिभूतियां केंद्रिय बैंक के पास रखकर फंड प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन एक आने वाले समय पर वे उन प्रतिभूतियों को वापस खरीदने के लिए बात होते हैं। ऐसे में केंद्रिय बैंक द्वारा वसूली गई ब्याज की दर को रेपो रेट कहते हैं। रेपो रेट बैंक दर से भिन होती है। देखें बैंक दर विपरीत रेपो रेट। रेपो शरह वो शरह जिस पर कमर्शल बैंक, रिजर्व बैंक से उस वक्त रुपए कर्ज लेते हैं जब उनको मुखतसर मुदधी से आलियत की जरूरत होती है। रेपो दरसल रेपरचेज आबलिगेशन का मुखफ़ है। दर्ज फहरिस्त कमर्शल बैंक अपनी सेकरिटीज आर बी आई को इस करारदाद के साथ बेचते हैं कि वो इन सेकरिटीज को किसी आने वाली तारीख पर वापस खरीद लेंगे। ये शकल बैंक शरह से मुखतलिफ होती है। रेपो के मौामले में आर बी आई सेकरिटीज को जमानत के तौर पर रख कर सिस्टम में सयालियत यानी नकदी फराहम कर देता है। नेज देखिए बैंक शरह बरग्स रेपो शरह। A sample where every individual unit in the population has an equal chance of being included in the sample. An estimate of the population can be made on the basis of a representative sample. प्रतिनिधी प्रतिदर्श एक प्रतिदर्श जहां समग्र में प्रतीक व्यक्तिक एकाई के प्रतिदर्श में शामिल होने के समान अफसर होते हैं। एक प्रतिनिधी प्रतिदर्श के आधार पर किसी समग्र का अनुमान किया जा सकता है। नुमाइंदा सैंपल एक ऐसा नमूना जिसमें आबादी की हर इंफरादी इकाई को सैंपल में शामिल होने का यकसा मौका होता है। नुमाइंदा सैंपल की बुनियात पर किसी आबादी का तखमीना लगाया जा सकता है। Reserve Bank of India India's Central Bank It was established on 1st April 1935 and nationalized in 1949. The main objective of RBI is to frame and implement the monetary policy for ensuring price stability with sustainable growth and financial stability. RBI functions as the monetary policy authority and regulator of money, note issuing authority and banker to banks and the government. Besides, it regulates and supervises banking and non-banking financial institutions, foreign exchange and government security, markets and overseas payments and settlement systems. भारती रिजर्व बैंक भारत का केंद्रिय बैंक इसकी स्थापना एक अप्रेल 1935 को हुई और 1909 में इसका राष्ट्रिय करण हुआ। भारती भारती रिजर्व बैंक का मुख्य उद्देश, धारणी विकास और वितिय स्थाइत्व के साथ, कीमतों के स्थाइत्व को सुनिष्चित करने के लिए मौदरिक नीती का निर्मान करना तथा क्रियानवन करना है। भारती रिजर्व बैंक मौदरिक नीती प्राधिकरण और मुदरा के नियंतरक, नोट प्रचालक प्राधिकारी और बैंकूं और सरकार के बैंकर के रूप में कारी करता है। इसके अलावा ये बैंकिंग और गैर बैंकिंग वितिय संस्थाओं, विदेशी विनिमय, सरकारी प्रतिभूती बाजारों का नियमन तथा परिवेक्षन करता है, तथा भुगतानों और समाधान तंत्रों पर द्रिष्टी रखता है। रिजर्व बैंक आफ इंडिया आर बी आई हिंदुस्तान का सेंट्रल बैंक है। ये यकम अपरेल 1935 को कायम किया गया और 1949 में इसको कौमिया आया गया। आर बी आई का खास मकसद पाइदार तरकी और माली इस्तेहकाम के साथ कीमतों के इस्तेहकाम को यकीनी बनाने के लिए जरी पॉलिसी की तश्कील करना और उसको नाफिज करना है। Reserve Bank of India जरी पॉलिसी अथारिटी और बैंक और हकूमत के बैंकर की हैसियत से काम करता है। इसके अलावा ये बैंकिंग और गैर बैंकिंग माली इदारों, गैर मुलकी जरे मुबादला और सरकारी सेकुरिटीज बाजारों को मुझबत रखता है और उनके निगरानी भी करता है और इसके अलावा अदाइगियों और तस्विया तलब अमूर को तै करता है। संसाधन निशकर्षन कच्चे माल के रूप में उपियोग करने के लिए परवतू, वनू, खदानू, नदी तालाबूं से प्राकृतिक संसाधन प्राप्त करना। संसाधनों के निशकर्षन से पूर्व उनके पारिस थिकीय संतुलन को बनाए रखने और परियावरन स्थाइत्व पर प्रभाव का आकलन कर लेना चाहिए। वसाइल का इस्तखराज कच्चे माल की शकल में इस्तिमाल करने के लिए पहाड़ों, जंगलात, कानों और दरियाओं की तहों से खुद्रती वसाइल हासिल करने का तरीका। वसाइल के इस्तखराज से कबल जोग्राफिया तवाजन और महौलियाती इस्तहकाम पर उनके असरात का जाइजा लेना जरूरी है। पचे 127 RESOURCES refers to natural and human inputs which help in production. Resources may be natural or man-made. Natural resources can be renewable, solar energy, forests, fisheries or non-renewable, oil, minerals, coal etc. Man-made resources can be in form of any manufactured or processed material, for example machines, steel etc. Human resources refers to contribution of human beings to economic activity. This can be increased through skills, education etc. See also Factors of production Human resources संसाधन संसाधनों से अभी प्राई, उन सभी प्राकृतिक तथा मानवी आगतों से हैं, जो उत्पादन में सहायता करती हैं. संसाधन प्राकृतिक अथ्वा मानव निर्मित हो सकते हैं. प्राकृतिक संसाधन, निर्मित संसाधन, विनिर्मित या प्रसंस्कृत पदार्थ जैसे मशीने, स्टील आदी के रूप में हो सकते हैं. मानवी संसाधनों से अभी प्राई, आर्थिक क्रिया कलाप में मानवी योगदान से हैं. इसमें कौशल निर्मान तथा शिक्षा के द्वारा वृध्धी की जाती हैं. देखें, उत्पादन के कारक मानव संसाधन. वसाइल वो तमाम गुद्रती और इनसानी अवामिल जो पैदावार में मावन हो. वसाइल गुद्रती भी होते हैं और मसनुई भी. गुद्रती वसाइल काबले तजदीद हो सकते हैं जैसे शमसी तवानाई, जंगलाथ, मचलियां वगएरा या फिर नाकाबले तजदीद हो सकते हैं जैसे तेल, मादनियात, कोईला वगएरा इनसान के पैदाकरदा वसाइल, मचीन और फॉलाद मस्नुवाद की शकल में होते हैं इनसानी वसाइल, इक्तसादी सरगर्मी में इनसानी शिरकत को जाहिर करते हैं इसमें महारतों, तालीम वगएरा के जरिये इजाफा किया जा सकता है नेज देखिये, पैदावार के अवामिल, इनसानी वसाइल Retailer A business or person that sells goods to the consumer directly, as opposed to a wholesaler, who normally sells the goods to the retailer. While farmers or manufacturers supply goods to the wholesalers, the wholesalers in turn supply goods to the retailers. Purchase and sale of goods between consumers and retailers is known as retail trade. Manufacturer supplies the goods to wholesaler, who further gives the goods to retailer, who sells the final goods to the consumer. Khudra, Footkar Vyapari व्याफसाई या व्यक्ति जो वस्तूइं सीधी उपभोगता को बेचता है. ये थोक व्यापारी से अलग है, जो वस्तूइं खुद्रा व्यापारी को बेचता है. जबकि किसान और व्यनिर्माता थोक व्यापारी पुने खुद्रा व्यापारी को वस्तूइं की पूर्ति करते हैं. उपभोगताओं और खुद्रा व्यापारियों के मध्धिर वस्तों का क्रय विक्रय खुद्रा फुटकर व्यापार कहलाता है। वे निर्माता थोक विक्रेता को माल देता है। थोक विक्रेता उसे फुटकर विक्रेता को बेजता है, जो अंततह उपभोगता को बेजता है। खुर्दा फरोश ऐसा कारोबार या शख्स जो अशिया को बराहरास्त सारिफ के हाथ बेचता है इसके बर खिलाफ थोक कारोबारी आम तोर पर अशिया को खुर्दा फरोशों के हाथ बेचता है किसान या मैनिफेक्चरर अशिया को ठोक कारुबारियों तक पहुँचाते हैं और ठोक कारुबारी वो अशिया खुर्दा फरोशों को पहुँचाते हैं सारिफीन और खुर्दा फरोशों के दर्मियान अशिया की खरीद फरोखत को खुर्दा तिजारत कहा जाता है Manufacturer Thok Karubari Khordha Farosh Tasarif Returns to Scale Increase in output when all inputs are increased in the same proportion in the long run. Returns to scale can be increasing, decreasing and constant. Suppose all inputs are increased by 10% and the output increases by more than 10%. It is called increasing returns to scale. If output increases by less than 10%, it is called diminishing returns to scale. If output increases exactly by 10%, it is called constant returns to scale. पैमाने के प्रतिभल उत्पादन में व्रिद्धी जब दीर्खकाल में सभी आगतों में समान अनुपात में व्रिद्धी की जाती है. पैमाने के प्रतिफल बढ़ते हुए, घटते हुए या स्थेर हो सकते हैं. माना सभी आगतों में 10% की व्रिद्धी की जाती है, और उत्पादन 10% से अधिक बढ़ जाता है, तो ये पैमाने का व्रिद्धी मान प्रतिफल कहलाता है. यदि उत्पादन 10% से कम बढ़ता है, तो ये पैमाने का हरास मान प्रतिफल कहलाता है. यदि उत्पादन ठीक 10% बढ़ता है, तो ये पैमाने का स्थेर प्रतिफल कहलाता है. पैमाने के हासिल पैदावार में उस वक्त इजाफा होता है जब लंबी मुद्दत में सभी इन्पुट में यकसा तनासुब के साथ इजाफा किया जाए पैमाने के हासिल बढ़ते हुए, घड़ते हुए और कायम होते हुए हासिल है पर्ज कीजिए किस सभी इन्पुट में दस फीसद का इजाफा किया गया लेकिन पैदावार दस फीसद से ज्यादा बढ़ गई तो ये पैमाने का बढ़ता हुआ हासिल है अगर पैदावार 10 फीसद से कम बढ़ती है तो ये पैमाने का घड़ता हुआ हासिल है और अगर पैदावार ठीक उसी फीसद से बढ़ती है तो ये कायम हासिल है This refers to the increase in the price of a currency in terms of another currency under the regime of fixed exchange rates For example, if 1 dollar equals 100 rupees initially and the government decides the value of rupee relative to dollar so that 1 dollar equals only 50 rupees now This change in exchange rate is done through government policy since the term's revaluation is used in the context of fixed exchange rates See also, appreciation of exchange rate, fixed exchange rate पुनर मूल्यन सिर्व विनिमाई दर प्रणाली में एक करंसी का मूल्य दूसरी करंसी के रूप में पढ़ना उधारन के लिए यदि एक डॉलर का मूल्य एक सो रुपय है तथा, सरकार ये निर्न लेती है कि डॉलर का नया मूल्य 50 रुपय हो विनिमाई दर में ये परिवर्तन सरकारी नीती द्वारा होता है क्यूंकि पुनर मूल्यन की धारना का उप्योग केवल स्थेर विनिमाई दर के संदर्भ में ही होता है देखें, विनिमाई दर व्रिद्धी स्थेर विनिमाई दर, पेज 1-2-8 बाज कदरी जर्य मुबादले की तैशुदा शरह वाले निजाम में, गैर मुल्की करंसी की शकल में, मुल्की करंसी की कदर में इजाफा मसलन, अगर एक डॉलर की कीमत 100 रुपए है और हकूमत ये चाहती है कि डॉलर की नए कीमत 50 रुपए हो तो इस किस्म के तैशुदा शरह मुबादले की पॉलिसी में तबदीली हकूमत की तरफ से होती है क्यूंकि बाज कदरी के तै करने का अमल सिर्फ तैशुदा जरह मुबादले के सिलसले में होता है नेज देखिए शरह मुबादला, काइम शरह मुबादला आगम बाजार में अपनी वस्तुएं और सेवाईं बेच कर किसी फिर्म द्वारा अरजित प्राप दिया महासिल, रेवेन्यू बाजार में अपनी मस्नुवात और सिदमात फरोख्त करके किसी फिर्म के जरिये की गई वसूलिया भिया रेवेन्यू बजट अकाउंट ओफ करन्ट रिसीट्स अफ गवन्मेंट और करन्ट एक्स्पेंडिचर अफ गवन्मेंट राजस्व बजट रवेन्यूद लवेसिट और सर्प्च。 इस टर्स बबजब तर बालंस अफ श cities लव मन्मि बेसे वंट ऑष्छ क्स व ऋेवन्यूशки मिन एवन्मे रर च welcoming रीव श्प्स ए. is called revenue surplus and the reverse is called revenue deficit. Revenue surplus is equal to revenue receipts minus revenue expenditure. Revenue deficit is equal to revenue expenditure minus revenue receipts. When the government incurs a revenue deficit, it implies that the government is dissaving and since a major part of revenue expenditure is committed expenditure, that is salaries of employees, that cannot be reduced, so the government may need to reduce capital expenditure or welfare expenditure. Rajaswaghata In dharanāo ka sambandh, serkaar ke chalu aay tata vyaay khate mein praaptyom v bhuktaan ke santulan se hai. Serkaari raja sva praaptyon ki sarkari raja sva vyaay par adhikta, raja sva adhikya ko darshaati hai. जबकि जबकि इसकी विप्रेत स्थिति को राजस्व घाटा कहा जाता है. जब सरकार राजस्व घाटा दर्शाती है, जैसे कर्मचारियों का वेतन का होता है, जिसे कम नहीं किया जा सकता, अता सरकार को पूंजी गत या कल्यान कारी व्याय को कम करना पड़ सकता है. रेवेन्यू बजट सरकार की चालू वसूलियाबियों और उसके खर्च का ऐसा गोशवारा जिसको उन वसूलियाबियों से पूरा किया जा सके. रेवेन्यू डेफिसिट और सर्पलस रेवेन्यू खिसारा रेवेन्यू घाटा सरकारी रेवेन्यू वसूली के मुकाबले सरकारी रेवेन्यू खर्च का ज्यादा होना रेवेन्यू खिसारे में सिर्फ वो सौदे शामिल है जिससे सरकार की मौझूदा आमदनी और खर्च मुतासिर होते है रेवेन्यू सर्प्लस बराबर रेवेन्यू वसूलियाबियां घटा रेवेन्यू खर्च रेवेन्यू खिसारा बराबर रेवेन्यू खर्च घटा रेवेन्यू वसूलियां जब सरकार रेवेन्यू घाटा दिखाती है तो इसका मतलब होता है कि सरकार बचट के बजाए खर्च कर रही है और मैश्यत के दूसरे सेक्टरों की बचट का इस्तिमाल अपने सर्फी खर्च के एक हिस्से पर लेगा रही है चूंके रेवेन्यू खर्चों का एक बड़ा हिस्सा सरकार की जिम्मेदारियों जैसे मुलाजमीन की तनखाहों वगेरा की अदाएगी पर खर्च होता है और इसे कम नहीं किया जा सकता इसलिए सरकार पैदावारी सलाहित वाले सरमाया जाती खर्च या फलाही खर्च कम कर द ताहे रेवन्यू EXPENDITURE EXPENDITURE incurred for the normal running of government departments and for the provisions of various services, interest payments on debt incurred by the government, subsidies etc. in a given year. These expenditures do not result in creation of physical or financial assets. However, all grants given to state governments are treated as revenue expenditure, even though some of the grants may be for creation of assets. RAJA SWAVYAI किसी वर्ष में सरकारी विभागों के सामाने परिचालन और विभिन सेवाओं की विवस्था के लिए सरकार द्वारा लिये गए रिणों पर ब्याज भुक्तान, आर्थिक सहाय की आदी के लिए किया जाने वाला व्याय. ऐसे व्याय भुत एक अत्वविती ये परिसंपत्यों का स्रेजन नहीं करते. राज सरकारों को दिये जाने वाले सबी अनुदान राजस्व व्याय माने जाते हैं. यद भी कुछ अनुदान परिसंपत्यों के स्रेजन के लिए हो सकते हैं. रेवेन्यू खर्च किसी साल में सरकारी महकमों के कामकाज को चलाने, मुख्तलिफ खिदमत के बंदोबस्त करने, सरकार के जरिये लिए गए कर्ज पर सूद की अदाइगी करने और रियायतों वगएरा पर किये जाने वाले खर्च. इन खर्चों से फिजिकल या माली असासों की तखलीख नहीं होती. बहराल, रियासती हकूमतों को दी जाने वाली माली इमदाद रेवेन्यू खर्च में शामिल की जाती है, जबके उसमें कुछ माली इमदाद यानि गर्णट ऐसी भी हो सकती हैं, जिस से असासों की तखली कुछ कि तोसके एक वेस्ट to जोससे इन पर उंक्ट ऑजफिर शर्च दचोंड बजब अच्त Bye WIN just कि और Golden अ अर्च ख तर अचारιαन उन ओन उनिस और झेब्यों sauna 익 फस्वर्ट इन ऑ्रव Allah क्रष ऑनच फॉवर्वनूंग कॉजच ट गॉजब ट फ्रिस अ Krilleवॉस Non-tax revenue consists of all other revenue receipts, which include payments for government-supplied commodities and services, such as payments for postage, road tolls, interest on funds borrowed, electricity, railway services, etc. This also includes interest and dividends on investments made by the government. 9. राजस्व प्राप्ति करेतर राजस्व में अन्य सभी राजस्व प्राप्तियां, जैसे डाक व्याई के लिए भुकतान, सडक टोल उधार राशियों पर ब्याज, विद्युत, रेल सेवाईं आदिशामिल हैं. इसमें सरकार द्वारा किये गए निवेश पर ब्याज और लाभांच भी शामिल है. रेवन्यू की वसूली शामिल हैं जैसे डाक खर्च के लिए अदाएगी, सडक की चौंगी, उधार रकूम पर सूध, बिजली, रेल खिद्मात वगेरा. इसमें हुकूमत के जरिये की गई सरमायाकारी पर सूध और डिविदेंट भी शामिल है. Reverse Repo Rate This stands for the rate at which commercial banks can put their surplus funds with the central bank temporarily for short term by buying the securities from the central bank. See also Repo Rate Reverse Repo Rate वो दर जिस पर व्याफसाइक बैंक अपने अतिरिक्त कोशों को अस्थाई रूप से अलपावधी के लिए केंद्रिये बैंक के पास केंद्रिये बैंक से प्रतिभूतियों का क्राई करके रख सकते हैं. देखें, Repo Rate माकूस रेपोरेट एक माकूस रेपोस सुदे में वसूल की गई मुक्तसर मुददच शराह जिसमें Central Bank, हंदुस्तान में RBI, Securities दूसरे बैंकों को फरोख्त करके सिस्टम से स्यालियत को इस समझोते के साथ वापिस ले लेता है के बाद में Securities को दोबारा खरीद लेगा. नेज देखिये, Repo Rate Ricardian Equivalence The view that financing of government expenditure through taxation or through borrowing has same impact on income and output, making debt-financed government expenditure equivalent to tax-financed government expenditure. This idea is based on views of the 19th century economist David Riccardo. When government increases spending today and finances it through borrowing from the public, the forward-looking consumers know that the government will impose taxes in the future to repay its debt. In this way, it makes no difference to a consumer concerned about future whether the taxes have to be paid by them today or in the future. As a result, people will save more today, which will offset this saving by the government. This saving due to increase in government expenditure. See also, Riccardo D Riccardo की तुल्लिता ये द्रिश्टिकून की कर लगाना और रिण लेकर सरकारी व्याय का वितियन करने का आय तथा उत्पादन स्तर पर समान प्रभाव पढ़ता है. अर्थात, रिण पोशित सरकारी व्याय तथा कर लगाकर किये गए सरकारी व्याय समकक्ष हैं. ये द्रिश्टिकून उन्नीसवी शताबदी के अर्थशास्त्री डेविड Riccardo के विचारूं पर आधारित है. जब सरकार वर्तमान में अधिक व्याय करती है, तो अगर द्रिश्टा उपभोकता जानते हैं कि सरकार भविश्य में इन रिणों को चुकाने के लिए कर लगाएगी. इस प्रकार भविश्य के बारे में सरोकार रखने वाले उपभोकता को इस बात से कोई अंतर नहीं पड़ता कि वे कर उसे आज देने हैं या भविश्य में. परिणाम स्वरूप लोग आज अधिक बचत करेंगे जिससे सरकारी निर्बचत ओफसेट हो जाएगी. सरकारी व्याय में वृद्धी के परिणाम स्वरूप सरकारी निर्बचत. देखें, रिकार्डो डी. रिकार्डो का नजरिया तसावी. ये नजरिया के टैक्स लगाना और कर्ज लेना माली खर्च के मसावी जराय हैं. अगर आज हकूमत कर्ज लेकर खर्च बढ़ाती है, तो मुस्तक्बिल में उसकी अदाईगी टैक्सों के जरिये की जाएगी. मैशत पर इसका असर वही होता है, जो सरकारी खर्च में उस इजाफे से होता है, जो आज टैक्स में इजाफे की सूरत में लिया जाता है. ज्यादा खिसारे की सूरत में लोग ज्यादा बचट करते हैं और बचट से सरकारी खर्च पर बुरा असर पड़ता है रिकार्डो का नजरिया तसावी इस मफ्रूजे पर मुबनी है कि सारिफीन दूरंदेश होते हैं और अपना खर्च मौजूदा आमदनी पर ही नहीं बलके अपने मुस्तक्बिल की मतोका आमदनी पर भी रखते हैं सारिफीन जानते हैं के आज कर्ज लेने का मतलब मुस्तक्बिल में ज्यादा टैक्स देना है। नेज देखिये रिकार्डो डी रिकार्डो डी 1772-1823 David Ricardo was an English Classical Economist. His important contributions include, among others, Law of Comparative Advantage in the Field of International Trade, Law of Diminishing Returns, Labour Theory of Value, and Theory of Rent. His most famous work is Principles of Political Economy and Taxation, 1817 रिकार्डो डी 1772-1823 डेविड रिकार्डो एक क्लासिकी अंग्रेजी अर्थ शास्त्री थे। उनके बहुत से महत्वपून योगदानों में, अंतर राष्ट्री व्यापार के क्षेत्र में तुलनात्मत लाभ का नियम, रासमान प्रतिफल का नियम, मूले का श्रम सिधान्त और लगान का सिधान्त शामिल हैं। उनकी सबसे प्रसिद्ध कृती, Principles of Political Economy and Taxation, 1817 हैं। रिकार्डो डी 1772-1823 डेविड रिकार्डो एक अंग्रेज क्लासिकी माहिरे मौाशियात था। बैन अलग्वामी तिजारत के मैदान में तकाबली मन्फाद के कानून के अलावा तखवीफ पजीर आमदनी का कानून यानी Law of Diminishing Returns, कदर का नजरिया महनत यानी Labor Theory of Value और नजरिया किराया यानी Theory of Rent उसके एहम कारناमे हैं। उसकी सबसे मशहूर किताब Principles of Political Economy and Taxation है जो 1817 में छपी है। Page 130 Rich Country Rich Countries are usually defined according to the criterion of average per capita income developed by the World Bank for comparison between countries. Countries with per capita income of Rs. 453,000 per annum and above are designated rich countries. Countries with per capita income of Rs. 37,000 or less are called low-income countries. संपन्न देश संपन्न देशों को सामान नितहद देशों के मध्य तुलना करने के लिए विश्रो बैंक द्वारा विकसित औसत प्रतिव्यक्ति आय के माप दंड के अनुसार परिभाशित किया जाता है। प्रतिव्यक्ति आय 4,53,000 रुपे प्रतिवर्श और इससे अधिक आय वाले देशों को संपन्न देश माना जाता है। प्रतिव्यक्ति आय 37,000 रुपे या इससे कम वाले देशों को अल्प आय वाले देश कहा जाता है। दौलत मंद मुलक दौलत मंद मुलकों की तारीफ आम तौर पर मुलकों के दर्मियान मवाजना करने के लिए वर्ल्ड बेंक के तैयार करदा फार्मूले के मताबिक आसद फीकस आमदनी के मैयार पर की जाती है। फी साल फीकस चार लाग तरिपन हजार रुपए या इससे ज्यादा की आमदनी वाले मुलकों को दौलत मंद कहा जाता है। फीकस 37,000 रुपए या इससे कम आमदनी वाले मुलकों को कम आमदनी वाला मुलक कहा जाता है। Robins L. Lord, 1898-1984 A British economist, Lionel Robins, was educated at the London School of Economics, who began his career from teaching at his Alma Mater. His famous essay on the nature and significance of economic science, 1935, separated positive and normative economics and asserted that economics was concerned with means and not ends. He remained a strong opponent of Keynesianism in the 1930s and played a significant role in the development of post-Keynesian macroeconomics. After 1950, he wrote a series of elegant works on the history of economic thought. Robins L. Lord, 1898-1984 एक British Earth शास्त्री, Leoness Robins, जिनकी शिक्षा, London School of Economics में हुई, और जिनोंने अपना करियर अपने कॉलेज में शिक्षक के रूप में प्रारंभ किया. इनकी प्रसिद्ध कृति, Nature and Significance of Economic Science, 1935 ने सकारात्मक और आदर्शात्मक अर्थ शास्त्र को अलग किया, और इस बात पर बल दिया कि अर्थ शास्त्र का संबंध साधनों से है, साध्य से नहीं. वे 1930 के दशक में केंजवाद के प्रबल विरोधी रहे और उन्होंने पश्र केंजवादी समश्टी अर्थ शास्त्र के विकास में मात पूर्ण भूमी का निभाई. वर्ष 1950 के बाद उन्होंने आर्थ शास्त्रे विचारधारा के इतिहास पर परिश्कृत लेखों की एक शुरंखला लिखी. रॉबिन्स एल लॉड अठारसो अठानवे से उन्निस सो चौरासी बरतानवी माहरे माशियात लाइनल रॉबिन्स की तालीम लंदन स्कूल आफ एकॉनिमिक्स में हुई और उन्होंने इसी इदारे में तरसो तिद्रीज से अपनी पेशावराना जिन्दगी का आगास किया उनके मशूर मकाले नेचर एंड सिगनिफिकंस आफ एकॉनिमिक साइन्स ने मुस्बत माशियात और मयारी माशियात को अलग-अलग किया और इस बात पर जोर दिया कि माशियात का तालुक जराय से है मकासिद से नहीं है वो 1930 के दिहाई में कैंसिजम के जबरदस्ट मुखालिफ के तौर पर उभरे और उन्होंने माबाद कैंस मैक्रो एकॉनिमिक्स के फरोग में एहम रोल अदा किया 1950 के बाद उन्होंने माशी अफकार की तारीख पर एहम काम अंजाम दिया Royalty Annual returns to the owners of patents, intellectual property rights, IPRs, and sub-soil resources like minerals to the owners of such patents, IPRs, and natural resources Royalty Patent वो बौद एक संपता अधिकारों, IPRs, अव मृदा संसाधनों, जैसे खनेज तथा प्राकृतिक संसाधन के स्वामियों को वार्शिक प्रतिलाब Royalty Patent, हुकुके रोशन फिक्री, और मादनियात जैसे जेरे जमीन वसाइल पर ऐसे patent, हुकुके रोशन फिक्री और कुदरती वसाइल के मालिकान को मिलने वाली सालाना आमदनी Rural Urban Migration Movement of people from rural to urban areas with no clear intention to come back in a short period Migration may be temporary or permanent The purpose may be availability of better opportunities for education, employment, living conditions, marriage, etc. Migration can also be induced due to distress in rural areas Gram Nagariya Pravasan लोगों का शीग्र वापस लोटने के स्पष्ट इरादे के बिना Gramiyn क्षेत्रों से नगरीय क्षेत्रों में जाना प्रवसन आस्थाई या स्थाई हो सकता है इसका उद्देश, शिक्षा, रोजगार, जीवन निर्वह, विवाँ आदी के बहतर अफसरों की उपलब्धता हो सकता है पलाइन के कारण भी Gramiyn क्षेत्रों में संकट के लिए प्रेरित किया जा सकता है शेहरी देही महाजरत जल्दी वापिस लोटने के किसी वाज़ए इरादे के बगएर लोगों की देही इलाकों से शेहरी इलाकों में हिजरत हिजरत आरजी भी हो सकती है और मुस्तकिल भी इसका मकसद तालीम, रोज़गार, गुजर बसर के हालात, शादी विया वगएरा के बेहतर मवाके की फराहमी हो सकता है नकल मकानी की वज़ा से भी देही इलाकों में तकलीफ के लिए होसला अवजाई किया जा सकता है ट्री-Lingual Dictionary, you were just listening to this presentation Project Coordination, Rajesh Nimesh Subject Coordination, Dr. Nirja Rashmi Project Advise, Dr. Bharati Kaushik Technical Coordination, Batilang Lindo Framework Advise, Ajit Horo Production Coordination, Vandana Arimardhan Assistance in Production, Kusum Lata Produced and Directed by Vimlesh Chaudhary And this presentation is brought to you by CIET-NCERT, New Delhi, India